नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सभी question exam point of view से इंपॉर्टेंट हैं। वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। इस वीडियो का पीडीएफ फाइल और अदर वीडियोस का पीडीएफ फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टेलीग्राम के अलावा आप हमें फेसबुक और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। इन सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए डिस्कस करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे पास है, in which year first state level Lohri festival was celebrated as in heritage village Pragpur. तो किस वर्ष प्रथम राजकीय राज्य स्तरीय लोहड़ी उत्सव जो है वो हेरिटेज विलेज परागपुर में मनाया गया। ये हेरिटेज विलेज है एक परागपुर जो कहाँ पर पड़ता है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ता है। अब ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में पड़ता है ये जो विलेज है, तो यहाँ पर पहला जो लोहड़ी का उत्सव था वो कब मनाया गया था, 2010 में मनाया गया था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। किसी exam में ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है और I think वहाँ पर एग्जैक्टली डेट इसकी पूछी गई थी। तो कब ये मनाया गया, थर्टीन जनवरी 2010, यानी कि तेरह जनवरी 2010 को ये लोहड़ी का फेस्टिवल मनाया गया। अब आपसे पूछ लिया जाए कि ये परागपुर विलेज कहाँ पर है, तो परागपुर हेरिटेज विलेज जो है वो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में है। डिस्कस करते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, अभी ये करंट अफेयर का क्वेश्चन बना था, तो अभी इनके न्यूज़पेपर में आया था ये। देखिए, recently the ministry of environment forest and climate change, जिसको एम ओ ई एफ और सी सी भी कहा जाता है, and has release the management effectiveness evaluation M E E. ये एक रिपोर्ट है, ये इन्होंने लॉन्च की। Which wild life sanctuary is best performing. तो ये हाल ही में जो है वो पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने जो है प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांकन जारी किया है। कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है सबसे अच्छा प्रदर्शन कर रहा है इस एम ई ई रिपोर्ट के अनुसार। तो ये एम ई ई स्टडी जो की गई है इसके अकॉर्डिंग जो है वो तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो सबसे अच्छा परफॉर्म कर रही है। Option B Tirthan wild life sanctuary सही है। अब तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कर रही है वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की श्रेणी में। अगर बात करें नेशनल पार्क में, तो नेशनल पार्क में जो है वो कौन सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो नेशनल पार्क में जो है वो सबसे अच्छा परफॉर्म किया जा रहा है ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क का, पार्क के द्वारा। ये ओवरऑल इंडिया में किया जा रहा है। अगर बात करें इंडिया की, तो इंडिया में नाइन जीरो थ्री, नौ सौ तीन प्रोटेक्टेड एरियाज हैं और इनमें से जो है ये पूरे मतलब जो इंडिया का जियोग्राफिकल एरिया है उसका फाइव परसेंट कवर करते हैं। ठीक है, ये फाइव परसेंट कवर करते हैं जितने भी प्रोटेक्टेड एरिया है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, नेशनल पार्क हो गया, ये सब। तो ये तो आपको पता चल गया कि हिमाचल का ये Tirthan wild life sanctuary in the term of sanctuaries और Himalayan national park in the term of national park, ये जो है अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। सबसे बेकार परफॉर्म जो है वो किसकी रही, सबसे घटिया परफॉर्मेंस जो है वो रही एक टर्टल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उत्तर प्रदेश की, इनकी परफॉर्मेंस जो था वो कुछ अच्छी नहीं थी। तो ये आप यहाँ से याद रखिए।
बात कर लेते हैं ग्रेटर हिमालय नेशनल पार्क की। तो देखो ये पार्क जो था वो 1984 में एस्टेब्लिश किया गया था। 1999 में जो था इस पार्क को दर्जा दिया गया नेशनल पार्क का और 2014 में यानी कि 2014 में इसको यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया। ये तो हो गया। अब इसके अलावा तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो ये तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर स्थित है? ये तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कुल्लू में स्थित है। तो इसका एरिया कितना है? 61 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है। तो ये सब आप यहाँ से याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, which of the following district of Himachal has the lowest density per square kilometre as per 2011 census. तो HIMACHAL PRADESH के निम्नलिखित में से किस जिले में 2011 की जनगणना के अनुसार प्रति वर्ग किलोमीटर सबसे कम घनत्व है? देखो कहाँ पर है ये सबसे कम घनत्व अकॉर्डिंग टू द 2011 सेंसस, तो ये लाहौल स्पीति में सबसे कम है। ऑप्शन सी लाहौल स्पीति जो है वो सही आंसर है। घनत्व जब आपसे पूछा गया है तो सबसे कम लाहौल स्पीति में है। लाहौल स्पीति का डेंसिटी जो है वो कितना है 2011 की जनगणना के अनुसार, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो लाहौल स्पीति का जो डेंसिटी पर स्क्वायर किलोमीटर है वो है दो स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, ये आप याद रखिएगा, दो स्क्वायर किलोमीटर। और सबसे अधिक कहाँ का है, हाईएस्ट कहाँ का है? तो हाईएस्ट जो है वो हमीरपुर का है। हमीरपुर का कितना है? हमीरपुर का है four zero seven, four zero seven square kilometre. अगर बात करें ओवरऑल हिमाचल का कितना है वो आपको पता होगा वन ट्वेंटी थ्री, एक सौ तेईस जो है वो ओवरऑल हिमाचल का है। तो ये डेंसिटी पर स्क्वायर किलोमीटर के बारे में आप याद रखिए 2011 की जनगणना के अनुसार। वैसे 2001 की जनगणना के अनुसार पूछा तो नहीं जाता, अगर पूछ लिया जाए आपसे हिमाचल का तो हिमाचल का डेंसिटी है 109 2001 की जनगणना के अनुसार, ठीक है, तो ये भी आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है? अगला क्वेश्चन है Lamkhanga pass, Burha pass are situated situated along the south ridge of which valley of Himachal Pradesh. ये लमखंगा दर्रा हो गया, बरुआ दर्रा हो गया, ये HIMACHAL PRADESH की किस घाटी के दक्षिणी भाग में स्थित है? तो ये HIMACHAL PRADESH की बसपा घाटी के दक्षिणी भाग में स्थित है। ऑप्शन बी बसपा वैली जो है वो सही आंसर होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है exam पॉइंट ऑफ व्यू से, exam में पूछा भी गया है और आगे भी पूछा जा सकता है। ये जो बसपा घाटी है इस घाटी को जो है वो सांगला घाटी के नाम से भी जाना जाता है। ये जो है ये किन्नौर में स्थित है और इस घाटी में जो है वो सबसे ऊंचाई पर स्थित गांव है, उस गांव का नाम है चितकुल गांव। चितकुल गांव यहाँ पर सबसे ऊंचाई पर है। बसपा नदी भी है, बसपा नदी जो है वो सतलुज की सहायक नदी है। चुंग्स खांगो दर्रा, ये भी एक दर्रा है, ये भी बसपा घाटी में ही पड़ता है। तो ये सब आप बसपा घाटी के बारे में याद रखिए। बेसिक चीज़ें मैंने आपको बताई। इसके अलावा देखो एक और बात है कि J.O.A का exam अभी आ रहा है, तो J.O.A के exam के लिए एक अलग से सीरीज़ चलाई गई है। अगर आप उस सीरीज़ के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप जुड़ सकते हैं, आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर वो मिल जाएगी। तो अभी तक तो हमने कुछ एक वीडियोज़ डिस्कस की हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर डिस्कस किए हैं J.O.A के, बाकी भी आपको मिलता रहेगा टाइम टू टाइम जब भी आगे आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which governor general was the first to stay at Shimla. तो शिमला में किस गवर्नर जनरल ने सबसे पहले प्रवास किया था? तो शिमला में जो गवर्नर जनरल थे जिन्होंने सबसे पहले प्रवास किया था वो थे लॉर्ड एमहर्स्ट। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। ये ऐसे गवर्नर जनरल थे जिन्होंने शिमला में सबसे पहले आवास किया था।
जब ये लॉर्ड एमहर्स्ट यहाँ पर आए थे तो इन्होंने क्या बात कही थी? इन्होंने कहा था कि मैं और चीन का राजा आधी मानव जाति पर राज करते हैं, फिर भी हमें नाश्ते का समय जो है वो मिल जाता है। ये बातें जो था इन्होंने यहाँ पर कही थी। ये शिमला का प्रवास इन्होंने कब किया था? तो 1827 में ये शिमला आए थे, अराउंड 1827। और जब ये आए थे तो ये कहाँ पर ठहरे थे? तो ये कैनेडी हाउस में ठहरे थे। कैनेडी हाउस में यहाँ पर रुके थे आकर। शिमला जो है वो भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी भी रह चुकी है। भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी ये कब बनी थी और कब तक रही थी? तो 1864 से लेकर 1947 तक ये रही थी। उस टाइम गवर्नर जनरल कौन थे जिन्होंने शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था? तो वो थे लॉर्ड जनरल जॉन लॉरेंस। तो जॉन लॉरेंस के द्वारा यहाँ पर बनाई गई थी ग्रीष्मकालीन राजधानी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, in which year did Shimla became the capital of Himachal Pradesh? तो किस वर्ष शिमला जो था वो हिमाचल प्रदेश की राजधानी बनी थी? यहाँ पर पूछा गया है कि ये हिमाचल प्रदेश की राजधानी कब बनी, भारत की नहीं पूछा गया है। तो हिमाचल की ऑप्शन बी 1966 जो है वो सही आंसर है। ये क्वेश्चन एच एस में भी पूछा जा सका जा चुका है और एच पी एस एस सी के exam में भी पूछा जा चुका है। किसी एक exam में पूछा गया था, एग्जैक्टली याद नहीं है। यहाँ पर शिमला के बारे में आप कुछ देख लीजिए। शिमला का गठन कब हुआ था? 1972 में हुआ था। एरिया इसका कितना है? 5131 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है, जो कि पूरे हिमाचल का 9.22% कवर करता है। शिमला हिमाचल प्रदेश की राजधानी 1966 में बनी। संकट मोचन मंदिर जो था बाबा नीम करोली जी महाराज जी के द्वारा बनवाया गया था। कालीबाड़ी में कालीबाड़ी टेम्पल 1945 में बना। छाबा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट शिमला में है। दुमरेरा हर्बल गार्डन शिमला में है। नंद सरोवर लेक शिमला में है। चंद्रनाहन लेक शिमला में है। शिमला हेडक्वार्टर बना था बर्मा सरकार का 1942 से लेकर 43 के बीच में। गांधी मर्डर केस की सुनवाई 1948 में हुई थी पीटर ऑफ शिमला में। शिमला अलायंस बैंक की स्थापना 1874 में की गई। तालरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी शिमला में स्थित है। गुगती डांस परफॉर्म किया जाता है कुंड्स के द्वारा अपर शिमला में। फर्स्ट विजिट महात्मा गांधी के द्वारा यहाँ पर किया गया था 11 मई 1921 को। सेसिल होटल शिमला में जो है इसको फैलेटिस होटल के नाम से भी जाना जाता था। शिमला म्यूनिसिपैलिटी जो को जो था वो 1852 में क्रिएट किया गया था। शिमला म्यूनिसिपल कमेटी जो थी उसको डिसॉल्व किया गया 1969 में। जुडिशियल एकेडमी शिमला के गंडाल में स्थित है। आइस स्केटिंग रिंक शिमला में 1920 में स्टार्ट किया गया था ब्लेसिंगटन के द्वारा। फर्स्ट यूरोपियन हाउस यहाँ पर बिल्ड किया गया 1822 में, जिसको कैनेडी हाउस के नाम से भी जाना जाता है। ये सब आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आप देखिए कि अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है। अगला क्वेश्चन है Beriang glacier connect Kullu with which of the following. तो ये हिंदी में ट्रांसलेट नहीं कर पाया, भूल गया ट्रांसलेट करना। अगला यहाँ पर देखिए कि ये बेरियांग ग्लेशियर जो है ये कुल्लू को किससे जोड़ता है। ये बेरियांग ग्लेशियर जो है ये कुल्लू को जोड़ता है किससे? कांगड़ा से। ऑप्शन बी कांगड़ा जो है वो सही आंसर है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है बेरियांग ग्लेशियर के बारे में। अब यहाँ पर आप कुछ और भी जान सकते हैं।
कुछ ऐसे ग्लेशियर जो कुल्लू को कांगड़ा से जोड़ते हैं, जैसे कि एक सारी ग्लेशियर हो गया, ये सारी ग्लेशियर जो है ये भी जोड़ता है कुल्लू को कांगड़ा से। एक कुंडी कुकड़ी ग्लेशियर हो गया, ये कुंडी कुकड़ी ग्लेशियर जो है ये भी जोड़ता है कुल्लू को कांगड़ा से। तो ये तीन इंपॉर्टेंट ग्लेशियर हो गए, एक भेरियांग ग्लेशियर हो गया, एक सारी ग्लेशियर हो गया, एक कुंडी कुकड़ी ग्लेशियर हो गया। ये तीन ग्लेशियर आप यहाँ से याद रखिए। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं हमारे पास क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, देई का मंदिर is situated in which district. ये जो देई का मंदिर है ये कहाँ पर स्थित है? तो देई का मंदिर कहाँ पर है? सिरमौर, ऑप्शन सी सही आंसर है। डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में ये मंदिर स्थित है। बाकी डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में जो है वो कौन कौन से ऐसे मंदिर हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे कि त्रिलोकपुर मंदिर जिसको महिमा बाला सुंदरी मंदिर भी कहा जाता है, ये भी कहाँ पर है? ये सिरमौर में स्थित है। ये डोम आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ मंदिर है। पतलियाँ ज्योतिर्लिंगा कहाँ पर है? ये भी कहाँ पर है? सिरमौर में स्थित है। एक रेणुका नदी के लेफ्ट साइड में गायत्री टेम्पल भी स्थित है। ये रेणुका नदी के लेफ्ट साइड में, रेणुका जो झील है उसके लेफ्ट साइड में स्थित है। ये जो था ये बनाया गया था महात्मा प्यारानंद ब्रह्मचारी के द्वारा, गायत्री टेम्पल, जिसको मदर ऑफ वेदास भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, मजूर कमेरी चलन are the kind of which of the following. तो ये जो मजूर हो गया, कमेरी हो गया, चलन हो गया, ये निम्नलिखित में से किसके प्रकार हैं? तो ये जो है ये ड्रेसेस के प्रकार हैं। ऑप्शन ए ड्रेस जो है वो सही आंसर है। ये ड्रेसेस के प्रकार हैं, ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। वैसे ये जो चलन यहाँ पर लिखा गया है इसको चालर भी कहा जाता है, तो आर यहाँ पर होगा, वैसे इसको चालर एग्जैक्टली कहा जाता है। तो ये ड्रेसेस के प्रकार हैं और पंगवाल ये ड्रेसेस के प्रकार हैं। चालन जो है वो ट्राउज़र को कहा जाता है। कमेरी जो है शायद कोई हेड ड्रेस है, हेड पर लगाने वाली कोई चीज़ होगी। और माझीर जो है ये एक ब्लैक बुलन कोट होता है, ये आप याद रखिए, यानी कोट टाइप में कुछ होता होगा। तो इतना ही आप यहाँ से याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, which district is leading in garlic production district of Himachal Pradesh. Himachal Pradesh का लहसुन उत्पादक जिला कौन सा है, यानी कि जहाँ पर सबसे अधिक लहसुन उगाया जाता है ऐसा जिला HIMACHAL PRADESH का कौन सा है? तो ऐसा जिला HIMACHAL PRADESH का है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। सिरमौर जो है वो ऐसा जिला है जहाँ पर सबसे अधिक लहसुन उगाया जाता है हिमाचल में। बाकी अगर सिरमौर की और भी बात की जाए तो सिरमौर जो है वो इंडिया में दूसरे नंबर पर आता है in term of ginger production, यानी कि अदरक की खेती में जो है वो सिरमौर दूसरे नंबर पर आता है। तो दो चीज़ें जो हिमाचल में सबसे अधिक उगाई जाती हैं, एक तो हो गया लहसुन, दूसरा हो गया अदरक, ये दोनों आप याद रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, in which year was the agitation by farmers in Kunihar. तो कुनिहार में किसानों द्वारा किस वर्ष आंदोलन किया गया था, जिसको कुनिहार किसान आंदोलन भी कहा गया? ये आंदोलन 1920 में किया गया था। ऑप्शन सी सही आंसर है। कुनिहार किसान आंदोलन कब हुआ? 1920 में हुआ। अब कुछ ऐसे आंदोलन हैं जो exam पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो उनको एक बार जल्दी से रिवाइज करते हैं।
यहाँ पर आप एक नज़र डालिए, यहाँ पर है नालागढ़ आंदोलन 1877 में हुआ, भागल विद्रोह 1905 में हुआ, डोडरा कवार विद्रोह 1906 में हुआ, कुनिहार किसान आंदोलन 1920 में हुआ, चंबा सेवक संघ की स्थापना 1936 में की गई, धामी प्रेम प्रचारिणी सभा की स्थापना 1937 में की गई, भागल प्रजामंडल 1938 में एस्टेब्लिश किया गया, कुनिहार प्रजामंडल जो था वो 1939 में एस्टेब्लिश किया गया, ढांडरास आंदोलन जो था वो 1930 1930 में एस्टेब्लिश किया गया। तो ये कुछ ऐसे आंदोलन हैं जो आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं और पहले भी exam में पूछे जा चुके हैं। अब धामी प्रजामंडल प्रेम प्रचारिणी सभा 1937 में एस्टेब्लिश की गई थी। धामी प्रजामंडल की स्थापना कब की गई ये आप कमेंट करके बता दीजिए। आप लोगों के लिए जो आज का क्वेश्चन है वो है how much amount given under Sahara Yojana. तो सहारा योजना के अंतर्गत प्रति माह जो है वो कितनी राशि दी जाती है, यहाँ पर प्रति माह होगा तो कितनी राशि दी जाती है ये आप कमेंट करके बता दीजिए। ये गिरिराज की एडिशन में हमने डिस्कस किया था। That's all for today. Thank you, thank you very much.